हेलो गाइज, आज मैं आपको एक ऐसी चेश ट्रिक बता हुगा, जिसे खेल कर आप शुरुआती के मूज में अपोनेंट का पीस क्याप चिल करके गेम में भड़त हासिल कर लोगे, लेकिन आप इसको तब ही खेल पाओगे जब आपको इसके दोनों वेरियेशन्स पता होगे इसलिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना, तो चलिए शुरू करते हैं इस चेश ट्रिक को मॉटिमर ट्रैब भी कहते हैं और आप ये ब्लैक पीसे से खेलोगे आपको ये खेलना तब है जब आपका अपोनेंट गेम की शुरुआत पॉन टू E4 से करें फिर आप चलोगे E5 और जैसे ही वो घोडे से एटेक करता है पॉन पर आप अपने घोडे से डिपेंड करोगे पॉन को इसके बाद वाइट का सबसे कॉमन रिस्पॉन्स होता है बिशब टू B5 ये काफी popular opening moves है और इस opening को Roy Lopez opening भी कहते है जिसके जवाब में आप अपने दूसरे घोडे को भी भार निकालोगे और black के इस response को Berlin defense कहते है और क्योंकि हमारा घोडा white के प्यादे पर अटेक कर रहा है white का सबसे common response होता है कि वो D3 चलकर अपने pawn को defend करे next move में आप अपने trap को अंजाम दोगे आप अपने घोडे को E7 square पर चलोगे हमारे घोडे को हटाते ही हम white को invite कर रहे हैं कि वो हमारे प्यादे को capture करे यहाँ पे 90% of players लालची हो जाते हैं वो देखते हैं फ्री में प्यादा मिल रहे हैं और वो उसको capture कर लेते हैं और इसी move के साथ white हमारे trap में फस चुका है चलिए देखते हैं कैसे next move में आप pawn to C6 चल कर उसके उट पर attack करोगे उट को बचाने के लिए white के पास दो options है या तो वो अपने उट को A4 पर चले या फिर C4 पर अगर वो अपने उट को A4 पर चलता है तो आप अपनी रानी से उसको check दोगे और इसी के साथ आपने उसके दोनों pieces को poke कर दिया है और इन दोनों में से एक piece आपको easily मिल जाएगा अगर हम वापस से पीछे जाए और let's suppose वो अपने उट को C4 पर चलता है तैन उस case में भी आप अपनी रानी से उसको check दोगे और उसके राजा और घोड़े दोनों को poke कर दोगे और जैसे ही वो check को block करेगा आप simply उसके घोड़े को capture कर लोगे इस position में हम already piece up हो चुके है क्योंकि हमारे पास एक extra घोड़ा है जो कि एक बहुत बड़ा advantage है एंड ये एक winning position है black के लिए अगर हम वापस से पीछे जाए और let's suppose white अपने उट को बचाता ही नहीं है उसकी जगे वो हमारे उपर एक trap खेलने की कोशिश करता है अपने घोड़े को C4 पर चल कर इस position में आपको बहुत carefully खेलना है क्योंकि आप उसके out को capture नहीं कर सकते अभी क्योंकि अगर आपने ऐसा करा तो next move में ही आपका checkmate हो जाएगा इसलिए उस position में आपको out को capture नहीं करना है क्योंकि वो कहीं नहीं जा रहा आपको उसको capture करने का मौका बाद में मिलेगा इस position में आपको चलना है pawn to d6 white के out के उपर अभी भी attack हो रहा है और उसके पास केवल एक ही square बचा है बचने के लिए जो की है a4 जिसके बाद आप simply pawn to b5 चल कर उसके घोड़े और out दोनों को fork कर दोगे white यहाँ पर कुछ भी चल ले इन दोनों में से एक piece का मनना तो तै है जिसके बाद आप piece up हो जाओगे और ये game जीतना आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा तो ये थे Mortimer trap के दोनों variations अगर आप कोई chest trick बसंद आई तो वीडियो को like करो और ऐसी ही और chest tricks के लिए channel को subscribe करो तो मिलते हैं next वीडियो में